नमस्कार दोस्तो स्वागता आपका आमारे बेस्ट फार्मर यूटूब चैनल पर दोस्तो मैं हूँ रविंदर सिंग आप देख रहे हैं बेस्ट फार्मर यूटूब चैनल अगर दोस्तो आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चलिए दोस्तो आज हम बात करेंगे कि मुर्गियां अंडा नहीं दे रही है दोस्तो आपने देखा होगा कि कभी आपकी मुर्गी अंडा देने के लाइक हो गई है लेकिन फिर भी अंडा नहीं दे रही है तो ये क्यों नहीं दे रही है तो इसके कई रिजन आपको मैं बताता हूँ पहला रिजन है कि जब आपकी मुर्गी तीन महिने के चार महिने के हो गई है और आपने सोचा होगा कि मुर्गी अंड देने के लाइक हो गई है लेकिन फिर भी अंडा नहीं दे रही है दोस्तों ये गलत है जब आपके मुर्गी पांस महिने से उपर होगी तो ये अंडा देना स्टार्ट होगा वड़ना नहीं देगी अगर चलो आपके मूर्गी 5 मेने की 53 मेने की हो गई है फिर आप उस मूर्गी का देखे कि बजन कितना है अगर उसका 1 केजी 600 ग्राम बजन नहीं है तो वो मूर्गी एंडा नहीं देगी ठीक है दोस्तो दोस्तो अगर इस 1 केजी 600 ग्राम से इपर होगा ज्यादा बजन होगा तो भी नहीं देगी और कम होगा तो भी नहीं देगी जैसे कम सी कम चलता है कि एक केजिट 400 ग्राम से लेकर कि एक केजिट 600 ग्राम तक आपकी मूर्गी हो तो अंडा देगी एक तो करण यह होता है कि आपकी मूर्गी का बजन कम है तो अंडा नहीं दे रही है एक है कि आपकी मूर्गी का बसन जादा है तो भी अंडा नहीं देती है ठीक है दोस्तों और उनमें आपकी मूर्गी की हेज भी विर 6,5 महीने हो गई है और बसन भी है यह कि 400 ग्राम से लेकरस्थों ग्राम के अंडर अंडर में है ठीक है दोस्तों फिर भी आपकी मुर्गी अंडर नहीं दे रही है तो इसके लिए मैं एक छोटा सा नुसका आपको बताऊंगा तो वो करके देखना ठीक है दोस्तों यह अंडा क्यों नहीं देती है कि जब आपकी मुर्गी में केलसियम की कमी हो तब यह अंडा नहीं देगी ठीक है दोस्तों तो आपको पहला उप्योग यह करना है कि जब आपके मुर्गी या दूसरी मुर्गियों के अंडे होते हैं या भारमी इंडो के छिलके होते हैं उन छिलकों को बारिक पीस करके वो भी आप खिला सकते हैं इससे भी केल्सियम की कमी की पूरती होती है ठीक है दोस्तों एक जब हमारी चाय पती होती है वो भी खिला सकते हैं इससे भी केल्सियम बढ़ती है और तीसरा उप्योग है कि खाने वाला चूना होता है ठीक है दोस्तों उसको अपनी एक मूर्गी को एक गेहूं का दाना होता है उतनी मातरा में पानी में मिला कर पिला दें इससे भी आपकी मूर्गी अंडा देना स्टार्ट कर देती है ठीक है दोस्तों और दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो मे भी कई वीडियो में बताया कि आप अपने मुर्गी ये मुर्गों को हरा चौरा ज़्यादा से ज़्यादा खिलाईए इसे भी आपकी मुर्गी ज़्यादा और जल्दी अंडा देना स्टार्ट होगी और इसका वज़न भी अच्छा रहेगा ठीक है दोस्तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आये तो इसको लाइक करे शेर करे कमेंट जरूर करे कि आपकी मुर्गी येंडा देना स्टार्ट हुआ है कि नहीं हुआ इसे आपको कैसा लगा ये वीडियो ठीक है दोस्तो और चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन दबा ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे जए जबान जए किसान